Hello students, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जिससे सबसे ज़्यादा बच्चे परेशान हैं। काफ़ी सारे बच्चे मुझे पर्सनली भी पूछ चुके हैं कि मैम क्या हमारे Exam Cancel हो चुके हैं। तो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखना ताकि आपके जो भी डाउट हैं वो क्लियर हो जाएँ, बाद में आपको ये ना रहे कि हमारे तो एग्ज़ाम होने थे और वो रह गए। ओके, तो यहाँ पे पूरा अच्छे से मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि एक्चुअल में मैटर क्या है, आपको क्या कंफ्यूजन हो रही है। तो वीडियो को पूरा ही देखना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि जो भी फालतू की कंफ्यूजन है बच्चों के माइंड में वो दूर हो जाए और आपको ऐसी किसी भी Fake news पर बिलीव नहीं करना है। ओके, काफ़ी सारी न्यूज़ ऐसी आ रही है। एक तो आप गलती करते हो, न्यूज़ को पूरा नहीं पढ़ते हो या समझते नहीं हो, तो प्लीज़ न्यूज़ को अच्छे से एनालाइज किया करो कि एक्चुअल में न्यूज़ में बोला क्या जा रहा है। ओके, तो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि कोई भी न्यू अपडेट आती है आपके एग्जाम से रिलेटेड उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है अपने फ्रेंड्स के साथ। तो फटाफट से शुरू करते हैं। यहाँ पे देखो दो न्यूज़ चल रही है। यहाँ पे एक न्यूज़ ये है कि Delhi government tell Supreme Court that the final year exam stand cancel seeing the reality of the digital divide. Okay, कि दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला है सुप्रीम कोर्ट को कि उन्होंने अपनी सारी यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस के Final Year Exam Cancel कर दिए हैं। और दूसरी न्यूज़ यहाँ पे क्या है कि सुप्रीम कोर्ट और यूजीसी की जो हियरिंग चल रही है अभी, उसमें एसजी यानी कि जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया हैं यूजीसी की तरफ से जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में case, says student must continue to prepare for the exam matter posted for fourteen August के फोर्टीन अगस्त तक जो मैटर है वो पोस्ट कर दिया गया है। तो फटाफट से दोनों न्यूज़ को देखते हैं कि इनमें क्या कन्फ्यूज़न है और इनमें क्या डिफरेंस है। ओके, तो जो यूजीसी ने बोला था कि हम लोग 30 सितंबर तक एग्ज़ाम कराएंगे। ओके, यूजीसी का जो पहले नोटिस आया था जिसमें इन्होंने बोला था कि हर यूनिवर्सिटी को 30 सितंबर तक एग्ज़ाम करा लेने हैं। अब क्योंकि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसी सक्षमता नहीं है कि वो ऑनलाइन एग्ज़ाम करा पाए और ऑफलाइन एग्ज़ाम कराना अभी पॉसिबल नहीं है, राइट। तो काफ़ी सारे बच्चों ने जिनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की वजह से, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के लोगों ने ना एक पिटिशन फाइल की कि ऐसा नहीं होना चाहिए, यूजीसी को अपना फैसला बदल देना चाहिए, 30 सितंबर तक एग्ज़ाम नहीं कराए जा सकते। और ये बोला गया कि आप कोई और तरीका निकालो परफॉर्मेंस को असेस करने का कि बच्चों को प्रमोट कर दिया जाए एग्ज़ाम के बिना ही। ओके, तो इस पर सुनवाई चल रही है अभी सुप्रीम कोर्ट में, कोई फाइनल डिसीजन नहीं आया है, ये चीज़ समझ लो। तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से या हम बोले सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो कि यूजीसी का केस रिप्रेजेंट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने बोला है बच्चे प्लीज़ प्रिपेयर करते रहो एग्जाम के लिए क्योंकि अभी फाइनल डिसीजन नहीं आया है। अभी जो सुनवाई है ना आपकी वो पोस्टपोन कर दी गई है फोर्टीन अगस्त के लिए सुप्रीम कोर्ट में। तो एक न्यूज़ तो ये हो गई यूजीसी से रिलेटेड। ओके, अब यहाँ पे बात करते हैं कि जो दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला है सुप्रीम कोर्ट को कि फाइनल ईयर के Exam Cancel कर दिए गए हैं, क्योंकि इन्होंने ऐसा बोला है कि जो डिजिटली है ये लोग नहीं कंडक्ट करा पा रहे हैं, ऑनलाइन एग्जाम जैसे ड्यू करा रहे हैं ना, वैसे ये लोग नहीं करा पा रहे हैं। ओके, अब बच्चों को लग रहा है अच्छा दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला दैट मीन्स दिल्ली के सारे कॉलेजेस के एग्जाम जो है कैंसिल हो गए हैं। तो प्लीज़ ये चीज़ें मैं पहले भी क्लियर कर चुकी हूँ, एक बार पहले भी ऐसी न्यूज़ आई थी, मनीष सिसोदिया जी ने जो बोला था कि हम दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के Exam Cancel करा रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे मैंने डिटेल में पूरा क्लियर किया था आपको। एक बार मैं फिर क्लियर कर रही हूँ कि जो दिल्ली स्टेट यूनिवर्सिटी होती है उसके अंदर आपका DU नहीं आता है। ओके, क्योंकि DU एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ना कि स्टेट यूनिवर्सिटी। तो दिल्ली गवर्नमेंट अगर कोई डिसीजन लेती है तो उसमें DU आपका इंक्लूड नहीं होगा, या फिर कोई भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी चाहे वो दिल्ली में ही क्यों ना हो वो इंक्लूड नहीं होगी। इस बात को समझ लो अच्छे से। दिल्ली गवर्नमेंट सिर्फ दिल्ली स्टेट यूनिवर्सिटी जो होती है उन पर ही डिसीजन ले सकती है, जिसके अंदर दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं आता, बस नाम की वजह से आपको कंफ्यूजन हो जाती है। ओके, और ये भी जो Exam Cancel हो जाएंगे ऐसा भी अभी कोई पक्का नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था जो भी केसेस चल रहे हैं सबको डायरेक्ट किया था कि 7 अगस्त तक आप एक रीजॉइंट एफिडेविट फाइल करोगे। ओके, तो उसमें क्या हुआ कि दिल्ली गवर्नमेंट ने जो एफिडेविट फाइल करा है उसमें उन्होंने बोला कि उन्होंने जो 11 जुलाई को डिसीजन लिया था, जो मनीष सिसोदिया जी ने इन्फॉर्म किया था कि हम लोग कोविड नाइन्टीन के चलते अपने एग्जाम नहीं कराएंगे दिल्ली स्टेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, तो अभी भी ये अपने उसी फैसले पर कायम हैं। आगे देखते हैं कि क्या फैसला आता है, क्योंकि जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया हैं वो अभी भी अपने इसी बात पर अड़े हुए हैं कि इसका फैसला लेने का हक किसी भी राज्य सरकार को नहीं है, क्योंकि जो डिग्री प्रोवाइड करानी होती है वो यूजीसी को प्रोवाइड करानी होती है, तो एग्जाम से रिलेटेड कोई भी डिसीजन यूजीसी ही ले सकती है किसी भी यूनिवर्सिटीज़ के लिए। तो प्लीज़ अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते रहो, अगर आपका प्रिपेयर पहले ही हो गया तो ठीक है, एग्जाम होंगे तब दे देना, किसी भी Fake news में मत पड़ो प्लीज़। ड्यू के एग्जाम चल रहे हैं, आपने देखा होगा आज भी आपका एग्जाम हुआ था और कल भी आपका एग्जाम होगा, तो प्लीज़ जो न्यूज़ होती है उसको अच्छे से समझा करो, कंफ्यूज मत हुआ करो, डिटेल में देखा करो। तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपकी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए। बाकी कोई भी न्यू अपडेट आती है वो आपको मिल जाएगी, जस्ट आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.